आज हम बात करने वाले हैं eazytopay portal के बारे में। ये पोर्टल फुल्ली ट्रस्टेड है, आप इसमें आराम से जा सकते हैं। यहाँ पर आपको क्या क्या सर्विस मिलेगा, आप यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हैं और हाँ, आप यहाँ पर एकदम फ्री में भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो क्या है इसका प्रोसेस, साथ ही आपको यहाँ पर जो सर्विस मिलेगा आपको कमीशन कितना मिलेगा और आप कितने टाइप का सर्विस आप यहाँ पर यूज करेंगे, मैं इस वीडियो में प्रैक्टिकली सब कुछ दिखाने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि भारत सरकार की तरफ से हर व्हीकल पर फास्टैग कंपलसरी कर दिया गया है। अगर कोई भी व्हीकल में फास्टैग नहीं लगा तो टोल नाकों पर उस व्हीकल के मालिक से दो गुना टोल टैक्स वसूल किया जाता है। माननीय सड़क और परिवहन मंत्री श्री नितिन गडकरी जी के द्वारा संसद में बताया गया कि फास्टैग के माध्यम से प्रतिदिन लगभग एक सौ सात करोड़ के करीब टैक्स की वसूली की जा रही है। ये पोर्टल दो हज़ार अठारह से फास्टैग से संबंधित सेवाएं लोगों को प्रदान करते आ रहे हैं और कमाई अच्छा कर रहे हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले बात करेंगे आपको यहाँ पर क्या क्या सर्विस मिलेगा, मतलब कि आप यहाँ पर क्या क्या काम कर सकते हैं और किस तरीके से करेंगे ताकि आपको आने वाले दिनों में काफ़ी अच्छा इनकम हो सके। तो इनका ऑफिशियल वेबसाइट का जो लिंक है इस वीडियो के नीचे मिल जाएगा। जैसे आप वहाँ पर क्लिक करेंगे इस वाले पेज पर आ जाएंगे। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके सामने ये वाला इंटरफेस आ जाएगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको क्या क्या सर्विस मिलेगा। तो सर्विस में सबसे पहले नंबर पर है नए फास्टैग का अप्लाई करना। अगर आपको फास्टैग नया अप्लाई करना है तो आप यहाँ पर न्यू फास्टैग पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर देखिए आपको एक फॉर्म मिलेगा। आप इस फॉर्म को अपना अकॉर्डिंग जो भी आपका डिटेल्स है यहाँ पर फिल करेंगे। फिल करने के बाद आपको जो है फास्टैग बहुत ही जल्दी अप्लाई हो जाएगा। इसके साथ साथ अगर आपका फास्टैग का स्टिकर डैमेज हो चुका है तो आप यहाँ पर पुराने फास्टैग स्टिकर को रिप्लेस भी करवा सकते हैं। इसके बाद अगर आपको फास्टैग का recharge करना है तो यहाँ पर आप क्लिक करके आसानी के साथ recharge कर सकते हैं। अगर आपको अपना फास्टैग का बैलेंस चेक करना है तो यहाँ पर क्लिक करके आप यहाँ पर अपना बैलेंस भी चेक कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की फास्टैग वॉलेट का के वाई सी अपग्रेडेशन भी इस वेबसाइट पर आसानी से किया जा सकता है। इसके लिए आप यहाँ पर के वाई सी अपग्रेड पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर कुछ डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट होगा तो कंटिन्यू करके जो भी आपका यहाँ पर इन्फॉर्मेशन मांगा जा रहा है आप यहाँ पर देकर आगे बढ़ेंगे तो आपका जो है के वाई सी अपग्रेड हो जाएगा। इसके बाद अगर आपको अपना पैसा का रिफंड रिक्वेस्ट डालना है तब भी कर सकते हैं। इसके बाद अगर आपको जानना है फास्टैग की चार्जेस के बारे में तो यहाँ पर क्लिक करेंगे फास्टैग चार्जेस में। इसके बाद आपके सामने आ जाएगा पूरा ही लिस्ट, कौन सा गाड़ी के लिए कितना चार्जेस है आपके सामने आ जाएगा। जितना भी टाइप का गाड़ी है, जितना भी टाइप का व्हीकल है, सब कुछ आपके सामने आ जाएगा। अगेंस्ट में उनका चार्जेस भी मेंशन हुआ रहेगा, आप यहाँ पर क्लियरली देख सकते हैं। साथ ही अगर आप कोई भी फास्टैग के एजेंट हैं पहले से ही, वो चाहे किसी भी बैंक का कंपनी के फास्टैग सेल करते हैं, वो निःशुल्क मतलब बिना पैसे दिए यहाँ पर इस वेबसाइट पर मर्चेंट का रजिस्ट्रेशन फ्री में कर सकते हैं।
रजिस्ट्रेशन करने के बाद सिस्टम यानी कि कंप्यूटर आपको एक रेफरल लिंक देगा। आप वो रेफरल लिंक अपने दोस्तों, मित्रों और फास्टैग ग्राहकों को आप शेयर कर सकते हैं। जो भी ग्राहक आपके मर्चेंट कोड पर अपनी फास्टैग वॉलेट का recharge करेंगे उस रकम पर यानी कि उस अमाउंट पर आपको zero point five zero percent का कमीशन आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाएगा। तो एक बहुत ही बड़ी सर्विस है मेरे हिसाब से, अगर आप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर recharge भी कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ पर देखिए फॉर कंज्यूमर है, यहाँ पर फास्टैग सर्विस जैसे मैंने आपको बताया था, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो सारे का सारा यहाँ पर आ जाएगा। यहाँ से भी आप यूज कर सकते हैं। और इसके बाद अगर आप recharge करना चाहते हैं, recharge में भी कमीशन आपको यहाँ पर मिल जाता है। recharge में जैसे कि अगर आपको प्रीपेड का recharge करना है, पोस्टपेड का करना है, डी टी एच का करना है, landline, broadband, data card, cable T V या फिर मेट्रो कार्ड का recharge भी आप यहाँ पर आसानी के साथ करके अच्छा खासा कमीशन जनरेट कर सकते हैं। इसके बाद अगर आपको पे बिल करना है, मतलब कि बिल पे करना है, इलेक्ट्रिसिटी बिल हो गया, गैस सिलेंडर बुक करना है, इसके बाद है piped gas, credit card bill, education fees, water bill, municipal tax, ये सब कुछ आप यहाँ पर पे कर सकते हैं। अभी सबसे मेन बात है, आप यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कैसे करेंगे, आप इसमें एक्सेस कैसे हो सकते हैं। इसके लिए आप यहाँ पर देखिए साइन इन है, इसके बाद है साइन अप। आप यहाँ पर जस्ट क्लिक करेंगे, आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे कस्टमर और यहाँ पर आपका नाम डालेंगे, मोबाइल नंबर डालेंगे, ईमेल एड्रेस डालेंगे और आपको एक पासवर्ड सेट करना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पर क्रिएट एन अकाउंट पर क्लिक करना है और मर्चेंट पर वो लोग रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं जो कि फास्टैग के एजेंट हैं। वो चाहे किसी भी बैंक का कंपनी के फास्टैग सेल करते हैं, वो यहाँ पर फ्री में मर्चेंट रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पर कस्टमर का ही यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे और अपना डिटेल्स देके क्रिएट एन अकाउंट पर क्लिक करेंगे तो आपका अकाउंट विद इन वन सेकंड यहाँ पर फ्री में रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर आप साइन इन पर क्लिक करेंगे। आप जो मोबाइल नंबर डाले थे या फिर ईमेल एड्रेस डाले थे उसमें से कोई भी आप यहाँ पर डाल के लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर आसानी के साथ लॉगिन कर सकते हैं। इसके बाद जो भी आपको सर्विस अच्छा लगे, जिसमें आपको ज़्यादा कमाई हो सके, आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं। ये वेबसाइट में रजिस्ट्रेशन करते वक्त या फिर आईडी लेने के बाद भी अगर आपको कोई भी दिक्कत आए तो हमसे डायरेक्टली बिना झिझक से आप बात कर सकते हैं। इसके लिए आप हमें इंस्टाग्राम में भी मैसेज कर सकते हैं। साथ ही ईजी टू पे को भी कॉन्टैक्ट करना है तो यहाँ पर देखिए लास्ट में सपोर्ट का एक बटन मिलेगा, यहाँ पर अपना मैसेज टाइप करके सबमिट पर क्लिक करेंगे, नहीं तो इनका मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी के साथ आप यहाँ पर कांटेक्ट कर सकते हैं और इनसे आप डायरेक्टली बात कर सकते हैं। सो I hope कि ये वीडियो आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए। मैं आपसे मिलता हूँ अगले वीडियो में। बाय।